Hello friends, welcome to the SUCCESS KENDRA. देखिए फ्रेंड्स, अभी जो बीपीएससी के द्वारा लेटेस्ट एग्जाम कंडक्ट करवाया गया है, बिल्कुल रिसेंटली अभी 20 अगस्त 2022 को यह एग्जाम कंडक्ट करवाया गया था, उसी का यह question paper है और ऑफिशियल आंसर की भी जारी कर दिया गया है। तो बिल्कुल ऑफिशियल आंसर की के साथ मैं आपको यह सॉल्व करवाऊंगा, question paper पूरा कवर करवाऊंगा। और देखिए, जैसा बीपीएससी का पैटर्न है सिक्सटी सेवेंथ प्रीलिम्स का, ठीक वही पैटर्न इस एग्जाम का भी है। तो अभी लेटेस्ट एग्जाम बीपीएससी के द्वारा करवाया गया है, तो हो सकता है ज़्यादातर चांसेस है कि यही pattern sixty seventh BPSC PT re exam में भी फॉलो किया जाए। तो वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिएगा। चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जब सेशन समाप्त होगा तो इसको शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। देखिए यहाँ से पहला क्वेश्चन है, थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ ताकि प्रश्न आपको स्पष्ट दिखाई दें। देखिए पहला प्रश्न है कि हिंदू मुस्लिम एकता एवं महात्मा गांधी के आदर्शों के प्रसार हेतु सितंबर 1921 में मदरलैंड समाचार पत्र किसने प्रारंभ किया था? बिहार स्पेशल का क्वेश्चन है, खास करके बिहार स्पेशल, करंट अफेयर्स और साइंस को ध्यान से समझ लीजिएगा, ठीक है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, मजहरुल हक ने, ठीक है। मदरलैंड समाचार किसने प्रारंभ किया था? तो मदरलैंड समाचार पत्र का प्रारंभ मजहरुल हक ने किया था। चलिए उसके बाद देखिएगा कि बिहार नेशनल कॉलेज एवं उसके भवन बिहार विद्यापीठ का उद्घाटन फरवरी 1922 में किसने किया था? तो महात्मा गांधी जी ने किया था, ठीक है। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और बिहार स्पेशल में ये सभी क्वेश्चन मैंने कराया हुआ है। देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से लेकर के आज़ादी तक के जितने भी प्रश्न थे बिहार स्पेशल का, उन सबको मैंने एक ही वीडियो में बीपीएससी एग्जाम 8 मई से पहले मैंने आपको कवर करा दिया था। जिन लोगों ने देखा होगा उस वीडियो को, वो लोग आसानी से इन सभी प्रश्नों को हल कर पा रहे होंगे। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1937 में प्रांतीय स्वायत्तता के अंतर्गत बिहार के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो उस समय प्रधानमंत्री बनते थे और यह मोहम्मद यूनुस थे। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। बिल्कुल जो ऑफिशियल आंसर की जारी किया गया है वही आंसर मैं आपको बता रहा हूँ। चलिए उसके बाद देखिएगा कि 1940 में बिहार में कृषि भूमि संबंधी एवं कृषक आंदोलनों के साप्ताहिक हिंदी मुखपत्र का नाम क्या था? देखिए फ्रेंड्स, इसका नाम था हुंकार, ठीक है। इसका 1940 में, इस 1940 के दौरान जो है राहुल सांकृत्यायन एवं पंडित यमुना कारजी जैसे हिंदी साहित्यकारों के तहत यह प्रकाशित हुआ था और इसका प्रकाशन किसने किया था? तो स्वामी सहजानंद सरस्वती ने किया था। और बाद में यही जो था बिहार में कृषि भूमि संबंधी एवं कृषक आंदोलन का ये माउथ पीस यानी कि मुखपत्र बना था, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा कि सूरत विभाजन 1907 के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर किसका नियंत्रण हुआ था? तो ये नियंत्रण जो हुआ था ये किसका हुआ था? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखेंगे तो सी करेक्ट आंसर हो जाएगा नरमपंथी का, ठीक है।
चलिए मॉडरेट्स जिसको कहते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो ये आपको ऑलरेडी पता होगा, बदरुद्दीन तैयब जी थे। ठीक है, चलिए वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा, किसी भी ग्रुप में है शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिए। देखिए मुस्लिम लीग के मुस्लिम लीग के पाकिस्तान प्रस्ताव के पहले दो राष्ट्र के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था? मुस्लिम लीग के पाकिस्तान प्रस्ताव के पहले तो ये किसने किया था? तो सर सैयद अहमद खान ने किया था। सर सैयद अहमद खान को architect of the two nation theory कहा जाता है। ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा और यही आंसर आयोग के द्वारा भी दिया गया है। उसके बाद देखिएगा कि चटगांव शस्त्रागार हमला किसने संगठित किया था? तो देखिए ये हुआ था कब? तो 18 अप्रैल 1930 को। ठीक है, और ये बार बार प्रश्न पूछा जाता है, तो सूर्य सेन इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे, क्वेश्चन नंबर नाइन। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ से है कि निम्नलिखित में से कौन से महात्मा गांधी के सत्याग्रह के प्रमुख सिद्धांत थे? तो ये प्रमुख सिद्धांत नहीं थे, ये भी पूछा जाता है। ये चार ऑप्शन दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सा नहीं था। तो इनमें से संयम जो था नहीं था, ठीक है, बाकी सत्यवादिता, अहिंसा और निडरता था। तो एक दो तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि देखिए ऑप्शन नंबर कितने में दिया गया है, ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम ब्रिटिश सरकार को बंदी प्रत्यक्षीकरण को स्थगित करने का अधिकार देता था? तो इसका correct answer option number C है, रॉलेट अधिनियम 1919। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि इनमें से कौन अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के संस्थापक नहीं थे? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा बताइए। तो एम ए जिन्ना नहीं थे, बाकी देखिए आगा खां, नवाब सलीमुल्ला खां और नवाब मोहसिन उल मुल्क, ये सभी इससे संबंधित थे। उसके बाद चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है यहाँ से कि मालाबार में मोपला विद्रोह किसका परिणाम था? तो देखिए मोपला विद्रोह जो हुआ था मालाबार में, यह खिलाफत आंदोलन का एक हिस्सा था। ठीक है, राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, खिलाफत आंदोलन का यह एक हिस्सा था, इसलिए option number C right answer हो जाएगा, खिलाफत आंदोलन। उसके बाद देखिएगा कि हाथ कति खादी के वस्त्रों में 1877 में शाही दरबार में कौन सम्मिलित हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका गणेश वासुदेव जोशी। ठीक है, गणेश वासुदेव जोशी इसका राइट आंसर दिया गया है। उसके बाद देखिएगा स्वदेश बांधव समिति का संस्थापक कौन था? देखिए इसका संस्थापना जो है स्वदेश बांधव समिति का वारिसाल में किया गया था, जो कि अब बांग्लादेश में है बारिसाल। और इसका स्थापना 1905 में जो है किसने किया था? तो याद रखेंगे 1905 में किया था अश्विनी कुमार दत्त ने। Option number A right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिए बिहार में स्थापित स्वराज दल की शाखा का संयोजक कौन था? तो ये आपको पता होगा कौन थे, तो श्री कृष्ण सिंह थे। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिएगा क्वेश्चन नंबर 16 जो है फ्रेंड्स, ये मैथ का क्वेश्चन है। मैथ का क्वेश्चन मैंने सॉल्व नहीं किया है, डायरेक्ट मैं आपको आंसर जो आयोग के द्वारा दिया गया है वही मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए इसका correct answer option number D दिया गया है, शायद इस कैंडिडेट ने सॉल्व भी किया है। उसके बाद चलिए क्वेश्चन नंबर 17 का जो करेक्ट आंसर है, एक बार आप थोड़ा सा मैं छोटा कर देता हूँ ताकि पूरा प्रश्न आपको दिखाई दे, ठीक है। इसका जो राइट आंसर दिया गया है 17 का, वो आपका ऑप्शन नंबर ए दिया गया है। उसके बाद देखिए 18 का जो करेक्ट आंसर दिया गया है, 18 का, 18 का करेक्ट आंसर दिया गया है आपका ऑप्शन नंबर बी। देखिए इन्होंने सभी क्वेश्चन का आंसर मैथ में अब तक सही बनाया है। उसके बाद देखिए 19 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए उसके बाद देखिए 20 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। 21 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, यहाँ पर आइए नीचे हिंदी वाला वर्जन में, 21 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। 22 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ये आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए 23 का जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, 23 का, ठीक है। चलिए 24 का देख लीजिए, 24 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा जो कि नीचे दिया गया है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी 90। चलिए उसके बाद 25 का देख लीजिए, 25 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये भी आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, 7 लीटर। चलिए उसके बाद देखिएगा यहाँ से 26 से साइंस का यह सेक्शन है, नई नस्लों के प्रादुर्भाव के कारक क्या है। तो देखिए इसका जो कारक है वो आपका प्रतिद्वंदता तथा परिवर्तन है। अब यहाँ पर अंग्रेजी में इसको समझ लीजिएगा, इसका जो कारण है ये क्या है, तो कंपटीशन एंड वेरिएशन है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो उसके बाद देखिएगा कि क्रेफिश के रक्त का रंग जो है कैसा होता है, क्रेफिश के ब्लड का कलर कैसा होता है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, देखिए क्रेफिश लोबस्टर्स, ठीक है, यहाँ मैं लिखता हूँ lobsters, crayfish, lobsters, crabs, octopus, snails, इन सब के ब्लड का रक्त जो होता है ये कैसा होता है, तो इनका रंग नीला होता है, ठीक है। कॉकरोच के ब्लड का रक्त सफ़ेद होता है, इसको भी ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए इलेक्ट्रॉन परिवहन सिस्टम निम्नलिखित में से कहाँ होता है, तो फ्रेंड्स ये होता है कहाँ पर, तो माइटोकॉन्ड्रिया मेम्ब्रेन में। तो यहाँ पर देखिए माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स दिया गया है, option number A right answer इसका हो जाएगा। बीज में निम्नलिखित में से क्या होता है, तो बीज में भंडारित भोजन होता है, पिंड गर्भ होता है, बीजावरण होता है। तो उपयुक्त तो सभी जो होगा इसका right answer option number D हो जाएगा। उसके बाद 30 नंबर देखिए, फल निम्नलिखित में से क्या है, तो फल जो है यह क्या है, तो फल अंडाशय का उत्पाद है। Option number B right answer हो जाएगा इसका। फंगस किस प्रकार का जीव है, तो फंगस जो है यह मृतोपजीवी है। कैसा है फ्रेंड्स, यह मृतोपजीवी है, याद रखेंगे। तो देखिए यहाँ मृतजीवी दिया गया है, कहीं कहीं आपने ऑप्शन में मृतोपजीवी पढ़ा होगा, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा बियर के फर्मेंटेशन में प्रयुक्त होता है? तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ईस्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर देखिए बी में दिया गया है। उसके बाद देखिएगा कि वायु प्रदूषण का प्रभाव प्रायः निम्नलिखित में से किस पर पड़ता है? तो वायु प्रदूषण का सबसे पहला इफेक्ट जो है यह वृक्षों के पत्तियों पर पड़ता है, तो पत्तियां इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है हमारा यहाँ से देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है कि सितारों के चमकने की प्रकाशीय प्रक्रिया निम्नलिखित में से किसके कारण होती है? तो ये आपको पता है कि ये अपवर्तन के कारण होती है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका सी देखिए वातावरणीय आवर्तन दिया गया है, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिएगा एक बार अंग्रेजी वाले में देखिए एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन दिया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव कि दाब के बढ़ने पर किसी पदार्थ के उबाल बिंदु पर कैसा प्रभाव पड़ता है? जब प्रेशर बढ़ेगा तो इसका उबाल बिंदु क्या होगा? तो देखिए इसका उबाल बिंदु भी जो है बॉइलिंग पॉइंट जो है यह भी बढ़ता है। ध्यान रखेंगे ये प्रश्न रिपीटेड है, अभी रिसेंटली बीपीएससी के द्वारा एलडीसी का पेपर लिया गया था, उसमें भी शायद यह प्रश्न पूछा गया था। चलो उसके बाद देखिएगा कि बोलोमीटर का उपयोग निम्नलिखित में से किसके मापन के लिए किया जाता है? तो रेडिएशन के। तो यहाँ पर देखिए उष्मा विकिरण दिया गया है, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उसके बाद देखिएगा कि पदार्थ के आयनिक स्टेट के उत्पादन एवं गुणों के अध्ययन की भौतिक विज्ञान की शाखा का नाम क्या है? तो इसका नाम जो है, इसका नाम है प्लाज्मा भौतिकी, ठीक है, प्लाज्मा भौतिकी इसका नाम है। उसके बाद चलिए थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है हमारा। देखिए यहाँ पर ये डायग्राम दिया गया है और यहाँ पर आपसे प्रतिरोध का मान पूछा गया है। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा एक ओम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए समुद्री ताप ऊर्जा का उत्पादन निम्नलिखित में से किस कारण से होता है? तो यह कारण जो है यह आपसे पूछा गया है। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर इसका हो जाएगा समुद्र की विभिन्न सतहों में तापांतर के कारण होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए किसी उपग्रह के लिए पलायन वेग का मान यहाँ पर दिया गया है ग्यारह किलोमीटर पर सेकंड है। उपग्रह को ऊर्ध्व से साठ डिग्री एंगल पर प्रक्षेपित किया जाता है, तो इस स्थिति में पलायन वेग क्या होगा? तो देखिए जो एस्केप वेलोसिटी है यानी कि पलायन वेग वो सेम रहेगा, ठीक है, सेम रहेगा किसी भी एंगल ऑफ प्रोजेक्शन के लिए, सभी एंगल ऑफ प्रोजेक्शन के लिए पलायन वेग का मान सेम ही रहता है, इसलिए 11 किलोमीटर पर सेकंड ही इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अच्छा, पृथ्वी के पलायन वेग का मान भी पूछा जाता है तो ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पर सेकंड होता है, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। चलिए उसके बाद देखिएगा अगला क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक सेकंड दोलक को, एक सेकंड्स का दोलक है उसको रॉकेट में माउंट किया गया है, इसका दोलन काल घटेगा यदि रॉकेट क्या होगा? तो रॉकेट यदि ऊपर की ओर समान वेग वृद्धि से बढ़ता है तो इसका दोलन काल घटेगा, ठीक है। दोलन धीरे धीरे हो जाएगा क्योंकि ऊपर चढ़ता जाएगा, लंबाई बढ़ती जाएगी और दोलन जो है धीरे धीरे हो जाएगा। चलो उसके बाद देखिए एक फेमटोमीटर में कितना मीटर होता है यह पूछा गया है, तो एक फेमटोमीटर बराबर होता है ten to the power minus fifteen metre के। चलो उसके बाद देखिएगा कि प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है, तो ये आपको पता है कि दूरी की इकाई है। उसके बाद देखिए कौन सा दर्दनाशक है, तो यहाँ पर देखिएगा नवलजीन जो है यह दर्दनाशक है। बाकी यहाँ पर देखिए सभी के सभी ये एंटीबायोटिक्स है, ठीक है। नवलजीन दर्दनाशक है, ये प्रश्न बिहार पुलिस के एग्जाम में पूछा गया था शायद 2020 वाले में। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि साबुन में आमतौर से बेथिनोयल, यहाँ पर देखिए अंग्रेजी में भी लिखा गया है, का प्रयोग निम्नलिखित में से किस कारण के लिए किया जाता है। तो फ्रेंड्स ये किया जाता है किस कारण के लिए, तो ये किया जाता है रोगाणुरोधक के रूप में, ठीक है। रोगाणुरोधक रूप में बेथिनोयल का जो है इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि कोल्ड कंडीशन में स्थिर यानी कि नॉन डिकम्पोजेबल रहने वाला आर्टिफिशियल स्वीटनर निम्नलिखित में से कौन सा है। तो यह स्वीटनर जो है इसका नाम क्या है, इसका नाम है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा एस्पार्टेम, ठीक है। ये प्रश्न भी रिपीटेड है। चलो उसके बाद देखिएगा कि मनुष्य के यकृत में ग्लाई, यहाँ पर देखिएगा ग्लाइकोजेनोलिसिस को उत्तेजित करने के लिए तनावपूर्ण स्थिति में निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन पैदा होता है। ये भी बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछा गया था, एड्रेनलिन हार्मोन होता है, ठीक है, एड्रेनलिन हार्मोन है, इसको लड़ो और उड़ो हार्मोन के नाम से भी जाना जाता है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि रोगाणुरोधक तथा निसंक्रामक सूक्ष्मजीवों को या तो मार देते हैं या उनकी वृद्धि को रोक देते हैं, कौन, तो रोगाणुरोधक, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, तो यहाँ पर जब ध्यान से आप पढ़ेंगे तो यहाँ पर देखिएगा बोरिक एसिड का तनु घोल तथा हाइड्रोजन पेरोक्साइड एक स्ट्रॉन्ग रोगाणुरोधक है, ये गलत है, ये माइल्ड जो है ये माइल्ड रोगाणुरोधक है, ठीक है, स्ट्रॉन्ग नहीं है, इसीलिए ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सत्य नहीं है। ध्यान रखेंगे ये प्रश्न इस तरह से भी कई बार एग्जाम में पूछा गया, दूसरे एग्जाम में यही ऑप्शन दे करके पूछा गया है, तो ये माइल्ड है, स्ट्रॉन्ग नहीं है। चलिए आगे बढ़ेंगे कि मानव शरीर निम्नलिखित में से किसका उत्पादन जो है नहीं करता है, तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, विटामिन का उत्पादन हमारे शरीर में नहीं होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लीजिएगा कि ड्राई क्लीनिंग में उचित डिटर्जेंट के साथ प्रयोग होने वाली लिक्विफाइड गैस निम्नलिखित में से कौन सी है, तो ये लिक्विफाइड गैस कौन सी है, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा यहाँ पर देखिए CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि निम्नलिखित में से कीमोथेरेपी क्या है। तो कीमोथेरेपी जो है आपको पता है कि यह यहाँ पर देखिए उपचार के लिए प्राकृतिक अभिकर्मक का प्रयोग किया जाता है, कीमोथेरेपी कैंसर के उपचार में होता है। उसके बाद चलिए 52 नंबर क्वेश्चन है कि कौन सा सम्मोहक ड्रग है। अब यहाँ पर देख लीजिएगा सम्मोहक वाला जो अंग्रेजी वर्ड है इसका यहाँ पर देखिएगा, ठीक है, हिप्नोटिक। तो बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए इसका ऑप्शन नंबर जो 52 का ये दिया गया है ना ल्यूमिनॉल, यही जो है यह एक सम्मोहक ड्रग है, ठीक है।
चलिए उसके बाद देखिएगा कि निम्नांकित में से कौन, इनमें से इंटरफेरॉन का संबंध किससे है? तो इंटरफेरॉन का संबंध जो है यह आपका वायरस से है, ठीक है, वायरस से है। उसके बाद देखिए डीएनए का कौन सा भाग प्रोटीन का सूचना देता है, बताइए राइट आंसर इसका। तो प्रोटीन का जीन हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि मादा चिड़िया के सेक्स क्रोमोसोम्स को निम्नलिखित में से किससे प्रदर्शित करते हैं? तो ये किया जाता है किससे? तो जेड डब्ल्यू से, ठीक है। चलो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे, क्वेश्चन नंबर 56 है यहाँ से कि सरकारी थिंक टैंक नीति आयोग बहुआयामिक गरीबी सूचकांक के अनुसार बिहार की गरीबी आबादी का प्रतिशत कितना है? बताइए राइट आंसर। करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा, मैंने ऑलरेडी करंट अफेयर्स में आपको बताया भी था कि इक्यावन दशमलव नौ एक प्रतिशत है। और सबसे अच्छा जो है, सबसे अगर बात करें कम जो है वो केरल का है, मात्र जीरो पॉइंट सेवन वन प्रतिशत, ठीक है। चलो उसके बाद देखिएगा कि टोक्यो पैरालंपिक में बिहार के प्रमोद भगत ने किस खेल में स्वर्ण पदक जीता? तो इन्होंने जीता है किसमें? इन्होंने पैरा बैडमिंटन में जीता है। उसके बाद देखिए बिहार दिवस 2022 की थीम क्या है? बिहार दिवस जो है ये 22 मार्च के दिन प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है और 22 मार्च के दिन जल दिवस भी मनाया जाता है। और थीम इसका क्या रहा था? तो जल जीवन हरियाली इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए पूर्वी क्षेत्र सम्मेलन जो 7 जनवरी 2022 को पटना में संयुक्त रूप से रेल मंत्रालय एवं बिहार सरकार के द्वारा आयोजित किया गया था, वह किस योजना पर था? तो वह जो था पीएम गति शक्ति योजना पर था, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए 60 नंबर क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय कला उत्सव 2021 में बिहार की कितनी प्रतिभाएं विजेता रही थी? तो बिहार की कितनी प्रतिभाएं विजेता रही थी? तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखेंगे तो 5 हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार में सार्वजनिक कार्य के लिए 2022 में पद्मश्री पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था? तो देखिए पद्मश्री से दो लोगों को सम्मानित किया गया था, एक सैबल गुप्ता जिनको कि साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में दिया गया था, और चंदना जी को दिया गया था, आचार्य चंदना जी को सामाजिक कार्य के लिए। तो यहाँ सामाजिक कार्य पूछा गया तो आचार्य चंदना जी हो जाएगा। शिक्षा और साहित्य पूछता, शिक्षा साहित्य में तो ये सैबल गुप्ता को दिया गया था बिहार के, ठीक है, सैबल गुप्ता को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे कि बिहार में प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? तो देखिए 2022 से जो है धीरज को और पल साक्षी को सम्मानित किया गया, दो लोगों को, धीरज और पल साक्षी। तो यहाँ पर देखिए धीरज का नाम दिया गया, इसलिए option number C right answer हो जाएगा 2022। वहीं अगर 2021 पूछता तो ज्योति कुमारी को सम्मानित किया गया था।
बिहार के किस शहर में देश का पहला शिल्प कला संग्रहालय बनाया जा रहा है? तो यह बनाया जा रहा है पटना में, ठीक है, पटना इसका राइट आंसर हो जाएगा। 64 नंबर देख लीजिएगा, देखिए कि जापान के सबसे लंबे समय तक रहने वाले प्रधानमंत्री थे कौन? तो ये शिंजो आबे थे, जिनका हाल ही में निधन हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका ने basic exchange and cooperation agreement बेका पर हस्ताक्षर किए हैं। तो देखिए बेका पर जो है हस्ताक्षर किया है, यह आपसे पूछा गया है। तो मानचित्र, उसके बाद अगर बात करें तो समुद्री और वैमानिकी चार्ट, वाणिज्यिक और अवर्गीकृत इमेजनरी, भूभौतिकीय, चुंबकीय और गुरुत्वाकर्षण डाटा का आदान प्रदान करने के लिए। तो यहाँ पर देखिए इसका right answer option number C आयोग के लिए दिया गया है, आयोग के द्वारा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि जुलाई 2022 में ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने नेता के रूप में पद छोड़ दिया था, वो किस पार्टी से संबंधित थे, ये आपसे पूछा गया है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा कंजर्वेटिव पार्टी से, ठीक है, कंजर्वेटिव पार्टी के थे। उसके बाद देखिए इक्कीसवां भारत रूस वार्षिक शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया था, डेट पूछा गया है, तो ये कब किया गया था ये आपसे पूछा गया है। तो देखिए इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो आपका कौन सा हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर इसका डी दिया गया है 6 दिसंबर 2021 को। मैंने बताया भी था 6 दिसंबर 2021 को नई दिल्ली में हैदराबाद हाउस में इसका आयोजन किया गया था। ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि दूसरे भारत नॉर्डिक शिखर सम्मेलन की मेजबानी किस देश के द्वारा की गई है। तो इसकी मेजबानी जो किया है ये किसने किया है, तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा डेनमार्क, ठीक है। चलिए उसके बाद देख लीजिएगा कि भारत यूएई व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौता पर दोनों देशों के बीच हस्ताक्षर कब हुआ था। तो यहाँ पर हस्ताक्षर पूछा गया है, डेट पूछा जा रहा है, आप देख रहे हैं ना डेट पूछा जा रहा है। तो ये हुआ था कब, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा 18 फरवरी 2022 को, ठीक है, 18 फरवरी दो, अ, 2022 को, ये 18 फरवरी यहाँ पर आंसर इसका दिया गया है। चलिए अगला, अगला क्वेश्चन कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 26 से 28 जून 2022 तक अड़तालीसवां जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया गया, बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, कहाँ पर किया गया है यह आपसे पूछा गया है। तो देखिए जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो आपका कौन सा हो जाएगा इसमें से, तो ये किया गया था कहाँ पर, तो जर्मनी में किया गया था। तो ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, जर्मनी में किया गया था, ध्यान रखना है आपको, जर्मनी में किया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है हमारा कि नाटो का मुख्यालय कहाँ पर है। तो नाटो का मुख्यालय आपको पता है कि कहाँ पर है फ्रेंड्स, बताइए। नाटो का मुख्यालय जो है यह बेल्जियम के ब्रुसेल्स में है। उसके बाद देखिएगा कि संयुक्त राष्ट्र में भारत के अगले राजदूत और अस्थायी प्रतिनिधित्व के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, तो ये किसको किया गया है, तो यह किया गया है आपको रुचिरा कंबोज को। अगला प्रश्न, किस देश ने आईसीसी महिला क्रिकेट विश्व कप 2022 जीता है? तो यह किसने जीता है फ्रेंड्स? यह जीता है ऑस्ट्रेलिया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आरएनएस विशाखापट्टनम को 21 नवंबर 2021 को किसके द्वारा कमीशन किया गया? तो यह कमीशन किसके द्वारा किया गया, यह आपसे पूछा जा रहा है। बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा। तो देखिए यह जो कमीशन किया गया था यह किया गया था किसके द्वारा? यह किया गया था राजनाथ सिंह के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, चलिए उसके बाद देख लीजिएगा क्वेश्चन नंबर 75 कि ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्रालय ने अपनी आपदा प्रबंधन योजना को जारी किया है। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो कौन सा हो जाएगा इसमें से? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 17 मार्च 2022 को। 17 मार्च 2022 को गिरिराज सिंह ने जो है इसको जारी किया है। उसके बाद देखिए प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का संबंध किससे है? बताइए राइट आंसर। तो करेक्ट आंसर जो हो जाएगा ये आपका हो जाएगा इसमें से कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय से। ठीक है, ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, इसको आप निश्चित रूप से ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि भारत के प्रधानमंत्री द्वारा एशिया के सबसे बड़े बायोगैस संयंत्र गोवर्धन का उद्घाटन कहाँ किया गया? बताइए करेक्ट आंसर कहाँ पर किया गया? तो फ्रेंड्स ये किया गया है इंदौर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि 1 मई 2022 को किसने भारत के नए विदेश सचिव के रूप में पदभार संभाला? तो ये कौन है? तो विनय मोहन क्वात्रा हैं। ठीक है, तो right answer option number A हो जाएगा इसका। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लीजिएगा seventy nine number, seventy nine number question है कि 8 दिसंबर 2021 को जनरल बिपिन रावत जिस चौपर से यात्रा कर रहे थे वह दुर्घटनाग्रस्त हो गया। बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा। तो ये दुर्घटनाग्रस्त तमिलनाडु के कुन्नूर में हो गया था और इसका नाम क्या था? तो M I seventeen V five था। ठीक है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। तो राइट आंसर इसका तमिलनाडु हो जाएगा। उसके बाद देखिए बुलेट ट्रेन परियोजना 500 किलोमीटर की दूरी तय करेगी, तो यह करेगी अहमदाबाद और मुंबई के बीच में। ठीक है, option number C right answer होगा इसका। उसके बाद देखिए राजनाथ सिंह ने कल्पना चावला अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया था? तो ये किया था कहाँ पर? बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा। तो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में, चंडीगढ़ विश्वविद्यालय, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका राइट आंसर। उसके बाद देखिए भारत में पहला पेपरलेस हाई कोर्ट कौन सा बना है? तो ये केरल हाई कोर्ट बन गया है। ये क्वेश्चन मैंने भी कई बार आपको कराया हुआ था। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि मिशन वात्सल्य किसके अंतर्गत आता है? तो मिशन वात्सल्य जो आता है यह आता है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अंतर्गत। उसके बाद देखिए बाल सहायता योजना के तहत बिहार के मुख्यमंत्री के द्वारा कोविड नाइन्टीन से अनाथ हुए बच्चों के पुनर्वास के लिए कितने राशि की घोषणा की गई है जो 18 वर्ष की आयु होने तक जो है मिलेगा?
तो राइट आंसर इसका पंद्रह सौ रुपया हो जाएगा। ठीक है, पंद्रह सौ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए, नई दिल्ली के प्रगति मैदान में आयोजित चालीसवें भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले के समापन समारोह के दौरान किस मंडप को सर्वश्रेष्ठ मंडप श्रेणी में स्वर्ण पदक से सम्मानित किया गया? तो ये बिहार का मंडप था। ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। चलो उसके बाद देख लीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन 1917 के चंपारण किसान आंदोलन से प्रत्यक्ष रूप से संबंधित नहीं थे? तो प्रत्यक्ष रूप से संबंधित जो नहीं थे ये थे आपका गौरी शंकर मिश्रा। ठीक है, गौरी शंकर मिश्रा हो जाएगा करेक्ट आंसर, ध्यान रखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए बाकी देखिए महादेव देसाई, नरहरि पारेख, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये सभी डायरेक्ट जो है जुड़े हुए थे। उसके बाद देखिए इनमें से कौन मुजफ्फर किसको मुजफ्फरपुर बम कांड के आरोप में फांसी दी गई थी? तो आपको पता है कि खुदीराम बोस को दी गई थी। किसको दी गई थी? खुदीराम बोस को दी गई थी। तो यहाँ पर ऑप्शन में आप देखेंगे खुदीराम बोस का नाम नहीं है, इसीलिए ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि किस शासक ने सुंदरनगर पाटलिपुत्र की स्थापना किया था? तो ये उदयन ने किया था। किसने किया था? उदयन ने किया था। Option number D right answer हो जाएगा। सिकंदर के आक्रमण के समय मगध का शासक कौन था? तो ये धनानंद था। कौन था? धनानंद था। ठीक है, नंद वंश का यह आखिरी शासक था। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे, क्वेश्चन नंबर 90। यहाँ पर है कि किस सूफी संप्रदाय से सूफी संत सरफुद्दीन याहिया मनेरी जुड़े हुए थे? तो मैंने आपको बताया भी था कि पहले ही दिन जब question paper को थोड़ा सा मैंने एनालिसिस किया था, तो क्योंकि उस समय मैं बाहर था और पूरा क्वेश्चन एनालिस एनालाइज नहीं कर पाया था। देखिए राइट आंसर इसका आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए फिरदौसी सिलसिले से। ठीक है, दरभंगा राज्य क्षेत्र में किसने किसान क्षेत्र का नेतृत्व किया था? तो स्वामी विद्यानंद थे ये। अगला प्रश्न है कि बिहार के किस नगर को मीर कासिम ने मुर्शिदाबाद के स्थान पर राजधानी बनाया था? तो ये बनाया था आपको मुंगेर को। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। बिहार में किस वर्ष बकास्त आंदोलन प्रारंभ हुआ था? मैंने आपको बताया था कि 1936 में हुआ था और यही आंसर आयोग के द्वारा भी दिया गया है। उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है 94 नंबर कि किस शिलालेख में अशोक ने त्रिरत्न में अपना विश्वास प्रकट किया था? तो यह कौन सा अभिलेख है? भाबरू है। ठीक है, कौन सा है फ्रेंड्स? भाबरू है, याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, 94 का ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद देखिए आयुर्वेद के प्रसिद्ध ग्रंथ अष्टांग हृदय के रचनाकार कौन है? तो ये वाग्भट हैं। कौन है? वाग्भट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नालंदा ताम्रलेख में किस शासक को परम भागवत कहा गया? यहाँ मेंशन भी किया गया है यार, नालंदा ताम्रलेख। और मैंने जब बताया था तो सभी लोग कमेंट कर रहे थे कि चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त द्वितीय, यहाँ पर मेंशन किया गया। बिहार का इतिहास एक बार आप ध्यान से आप लोग पढ़िए। समुद्रगुप्त इसका राइट आंसर होगा। यहाँ ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है समुद्रगुप्त, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। ठीक है, चलिए उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन किस अरब यात्री ने राष्ट्रकूटों के महत्व का व्यापक रूप से वर्णन किया है? तो यह जो अरब यात्री था इसका नाम है अल मसूदी, ठीक है, अल मसूदी। और यहाँ पर आप देखेंगे सुलेमान जो है ना, सुलेमान, सुलेमान ये भी अरब यात्री है और इन्हें इसने प्रतिहार वंश के महान शासक मिहिर भोज के बारे में जो है लिखा है। तो ये प्रतिहार वंश है और यहाँ पर राष्ट्रकूट पूछा गया है, अल मसूदी इसका राइट आंसर होगा। उसके बाद देखिएगा दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान को लाख बख्श कहा जाता है? तो ये आपको पता है कुतुबुद्दीन ऐबक को लाखों का दान करने के लिए लाख बख्श के नाम से जाना जाता है। दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने दारुल सफ़ा नामक एक दानशील अस्पताल की स्थापना किया था? तो ये किसने किया था बताइए राइट आंसर। तो ये फिरोज शाह तुगलक था। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ से कि भारत के किस नगर को मध्यकाल में सिराज मशरिक या पूरब का सिराज कहा जाता है? तो ये किसको कहा जाता है? यह जौनपुर को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा, option number D Jaunpur. Next question है कि किस मुगल सम्राट ने जंजीर अदली नामक न्याय की घंटी लगवाई थी? तो ये जहांगीर ने लगवाया था, ठीक है, जहांगीर ने लगवाया था। उसके बाद देखिएगा कि भारत भारतीयों के लिए है, इसका नारा इनमें से किसने दिया था? तो ये आपको भी पता होगा, दयानंद सरस्वती जी ने दिया था। अगला प्रश्न है हमारा 103 नंबर की बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना का प्रधान सेनापति, तो बक्सर के युद्ध हेक्टर मुनरो कर रहा था इसका नेतृत्व, और प्लासी के युद्ध में रॉबर्ट क्लाइव था। चलिए अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन एक देवबंद स्कूल से नहीं जुड़े हुए थे? तो देवबंद स्कूल से जो नहीं जुड़े थे अल्ताफ हुसैन हाली थे, ये मैंने आपको बता दिया था उसी दिन। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, और जितना भी मैंने आंसर बताया था वही आंसर आयोग के द्वारा दिया भी गया है, जो आप लोग बता रहे थे कि गलत आंसर है। निम्नलिखित में से किस एक की निंदा ब्रह्म समाज ने जो है नहीं की थी? तो देखिए ब्रह्म समाज जो है ना, इसने अवतारवाद की निंदा नहीं की है, इसने बहुदेववाद की निंदा की है। इसने जो है, इसने बहुदेववाद की निंदा की है, बहुदेववाद की निंदा, देववाद की निंदा की है, लेकिन अवतारवाद की निंदा इसने नहीं किया। बाकी देखिए जाति प्रथा, बहुविवाह, पर्दा प्रथा, सती प्रथा, इन सब का विरोध किया था। बहुदेववाद का इन्होंने विरोध किया था, लेकिन अवतारवाद का नहीं किया था। चलो उसके बाद देख लीजिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि सबसे कम लंबाई वाली नदी यहाँ पर पूछा गया उपनदी कौन सी है? तो इसका जो आंसर दिया गया है वो आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पुनपुन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि बिहार के निम्नलिखित में से कृषि जलवायु क्षेत्रों में से कौन सबसे अधिक मखाना का उत्पादन करता है? तो देखिए मखाना का उत्पादन आपको पता है कि सबसे ज़्यादा बिहार में दरभंगा, मधुबनी, सुपौल, समस्तीपुर यहाँ पर होते हैं। इसका राइट आंसर पूर्वोत्तर जलोढ़ मैदान हो जाएगा, पूर्वोत्तर जलोढ़ मैदान में। उसके बाद देखिए पार्क और अभ्यारण्य और जनपद निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है। अब जनपद करके बहुत से प्रश्न पूछा जा रहा है बीपीएससी में, जितने भी आपका प्रमंडल हैं उनको आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। देखिए राइट आंसर इसमें से कैमूर बक्सर ये गलत है, कैमूर कैमूर में ही है, बाकी सभी सही है, ठीक है। भीम बांध तो बार बार पूछा जाता है। नागी नकटी डैम जमुई में है, नागी और नकटी दोनों।
चलो उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा शहर सबसे पहले सूर्यास्त का अनुभव करेगा? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर यहाँ पर सिडनी दिया गया, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अफगानिस्तान किस देश के साथ सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा रखता है? तो ये पाकिस्तान के साथ रखता है, ठीक है। चलिए, और अफगानिस्तान जो है यह किन देशों के साथ सीमा साझा करता है? तो अफगानिस्तान जो है ये Pakistan, Iran, Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan और चाइना के साथ सीमा साझा करता है। पाकिस्तान के साथ सबसे लंबा सीमा यह साझा करता है। कौन सा जंगल झाड़ी दावानल भूमध्य जलवायु के प्रकार का नहीं है? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी साइबेरियाई। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित देशों में से किस देश में अप्रवासी भारतीय 2018 सबसे अधिक संख्या में रहते हैं? तो ये मॉरिशस इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, मॉरिशस में। चलिए अगला प्रश्न है 115 नंबर कि खैबर दर्रा निम्नलिखित में से किन दो शहरों को जोड़ता है? तो खैबर दर्रा जो है यह जोड़ता है किसको? तो यहाँ पर काबुल और यहाँ इस्लामाबाद आंसर दिया गया है, ठीक है। मेरे ख्याल से काबुल और पेशावर को जोड़ता है, लेकिन यहाँ पर आंसर काबुल और इस्लामाबाद दिया गया है आयोग के द्वारा। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से क्षेत्र और राज्य के जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो यहाँ पर देखिएगा दंड कारनाय जो है ये छत्तीसगढ़ होगा, मध्य प्रदेश नहीं होगा, तो ये वाला गलत है। वायनाड, केरल, मलनाड, कर्नाटक, विदर्भ, महाराष्ट्र ये सभी सही हैं। उसके बाद देखिएगा हाल ही में खोला गया अटल टनल जो है, जिसका पहला नाम रोहतांग टनल था, वह किसको जोड़ता है? तो फ्रेंड्स यह जोड़ता है किसको? तो लेह और मनाली को। चलिए अगला क्वेश्चन है यहाँ पर देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सी सबसे बड़ी तैरती हुई सौर ऊर्जा परियोजना है? तो ये सिंहाद्री आंध्र प्रदेश विशाखापट्टनम में जो है यह करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। उसके बाद देखिए हाल ही में आया हुआ उष्णकटिबंधीय चक्रवात ताउते किस समुद्री किनारे पर टकराया था? यह सौराष्ट्र समुद्री किनारे पर टकराया था, ठीक है। Option number A right answer इसका हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि रामसर स्थल और राज्य का कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो यहाँ पर देखिए लोनार जो है, लोनार महाराष्ट्र में है, ये राजस्थान गलत दिया गया है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित नदी द्रोणियों में से किसका क्षेत्र सबसे कम है? तो सबसे कम जो है वह ब्राह्मणी का है। किसका है सबसे कम? इसमें से सबसे कम जो है मेरे ख्याल से ब्राह्मणी का ही सबसे कम होना चाहिए, ठीक है। लेकिन आयोग के द्वारा इसका आंसर तापी दिया गया है, आयोग के द्वारा इसका आंसर जो है तापी दिया गया है, लेकिन सबसे कम मेरे हिसाब से ब्राह्मणी का ही होना चाहिए, ठीक है, नदी द्रोणी। चलिए एक बार इसको आप लोग अपने से रीचेक करेंगे और देखिए फाइनल आंसर की में इसका आंसर निश्चित रूप से बदला जाएगा। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव किसके द्वारा किया जाता है? तो ये आपको भी पता होगा, संसद के दोनों सदनों के सभी सदस्य, चाहे वो निर्वाचित हो या मनोनीत। ये शब्द मैंने जगदीप धनखड़ जब उपराष्ट्रपति बने थे तो इसमें ये क्वेश्चन मैंने कराया था और इस बात को मैंने स्पष्ट कर दिया था कि इसमें निर्वाचित हो या मनोनीत हो सभी भाग लेते हैं। तो जिन्होंने भी वो वाला वीडियो देखा होगा ये प्रश्न आसानी से बना दिए होंगे। उसके बाद देखिएगा the making of Bihar and Biharis, ये पुस्तक जो है यहाँ पर देखिए इसके लेखक कौन है?
Colonialism politics and culture in modern India, बताइए इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं नरेंद्र झा। चलो उसके बाद देख लीजिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत के राष्ट्रपति का संवैधानिक विशेषाधिकार नहीं है। तो यहाँ पर देखिए पुनर्विचार के लिए एक वित्तीय विधेयक की वापसी, ये जो है संवैधानिक विशेषाधिकार नहीं है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि लोकसभा के सचिवालय सीधे जो है किसके पर्यवेक्षण में आता है? तो आता है ये लोकसभा के स्पीकर के, लोकसभा अध्यक्ष के। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में राजनीतिक दलों का पंजीकरण निम्नलिखित में से, निम्नलिखित प्रावधानों में से किसका अनुसार किया जाता है? तो ये लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय महिला आयोग किसके द्वारा बनाया गया था? देखिए राष्ट्रीय महिला आयोग के बारे में बात करें तो राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990 के तहत जो है उन्नीस सौ बानवे में इसका स्थापना की गई थी संसद द्वारा पारित अधिनियम के। तो मैंने बताया था राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, उन्नीस सौ बानवे में इसकी स्थापना की गई थी। उसके बाद चलिए 132 नंबर क्वेश्चन है यहाँ से कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय के किस मामले में संभावित अधिनिर्णय के सिद्धांत को अपनाया है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, एक बार सभी ऑप्शन को देख लीजिए, बताइए करेक्ट आंसर। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो आपका यहाँ पर गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि लोकसभा और विधानसभाओं के लिए एंग्लो इंडियन के नामांकन के प्रावधान को समाप्त कर दिया गया है। आपको भी पता है किस विधेयक की मांग की गई थी, तो यह विधेयक जो है यह संविधान कौन सा, एक सौ छब्बीसवां, ठीक है, एक सौ छब्बीसवां विधेयक 2019। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे, ये डायरेक्टली याद रखना आपको। चलिए अगला प्रश्न है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन भारत के संविधान का अनुच्छेद उनचालीस में दिए गए नीति निर्देशक सिद्धांत का हिस्सा नहीं है? नहीं पूछा गया है, तो ये लोगों के पोषण स्तर को बढ़ाने के लिए उनके स्वास्थ्य में सुधार, ये हिस्सा नहीं है। ठीक है, चलिए बाकी सभी है इसमें एक दो तीन खंड बना करके दिया गया है। तिहत्तरवें संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे ग्यारहवीं अनुसूची द्वारा कितने विषयों को जो है अनुच्छेद भी यहाँ मेंशन कर दिया गया। और पंचायती राज पर मैं स्पेशल वीडियो लेकर के भी आऊँगा। यहाँ से एक प्रश्न पूछा जाता है बीपीएससी के एग्जाम में और बिहार एसएससी में, तो उनतीस विषय हैं, ये आपको भी पता है। ठीक है, चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, यहाँ से देखिएगा कि बिहार के सबसे शिक्षित जिला 2011 के अनुसार तो रोहतास है, पुरुष साक्षरता में भी और महिला साक्षरता में भी, ओवरऑल साक्षरता में भी। चलो उसके बाद देखिएगा कि बिहार प्रदेश में तेजी से विकास करने वाला उद्योग कौन सा है, इसका आंसर आयोग ने ई दिया है, इसका आंसर आयोग ने ई दिया हुआ है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे, किस फसल के उत्पादन में बिहार देश का नेतृत्व कर दे रहा है, यानी कि पहले स्थान पर, तो इनमें से किसी भी फसल के उत्पादन में नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक सौ उनचालीस नंबर है कि इनमें से कौन विशेष समिति के नए सर, शहरी सरकारी बैंकों को लाइसेंस देने हेतु उपयुक्तता का अध्ययन करने के लिए थे।
तो ये आपका Shri Y H Malegam, option number C दिया गया है राइट आंसर। समय समय पर निम्नलिखित में से कौन सा विनिमय नियंत्रण नियमावली भारत के विदेशों विनिमय के संबंध में प्रकाशित करता है? विदेशी विनिमय के संबंध में, तो इसका राइट आंसर आपका भारतीय रिजर्व बैंक हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा निम्नलिखित में से कौन सा संगठन निर्यातकों को भारत में गारंटी प्रदान करता है? तो यह करता है निर्यात ऋण गारंटी कॉरपोरेशन, ठीक है। चलो उसके बाद देखिए भारत में कौन सी एजेंसी खाद खाद्यान्न खरीद वितरण और खाद्यान्न उत्पादन हेतु जिम्मेदार है? तो यह कौन सी एजेंसी है? यह भारतीय खाद्य निगम है, ठीक है, भारतीय खाद्य निगम, ध्यान रखेंगे। यहाँ पर देखिएगा भारतीय खाद्य निगम दिया गया है, ठीक है, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया यानी कि एफसीआई, ठीक है, एफसीआई का नाम आपने सुना भी होगा। चलो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा देश सोयाबीन के उत्पादन में जो है शीर्ष स्थान पर नहीं है? बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर देखिएगा छत्तीसगढ़, ठीक है, बाकी लोग शीर्ष पर रहे हैं, एक दो तीन नंबर इस तरह से होगा। उसके बाद निम्नलिखित में से कौन भारतीय जनसंख्या की एक सबसे महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी है इसमें से? तो ये जो सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है किशोर जनसंख्या का आकार, ऑप्शन नंबर डी होगा। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से भारत में यूथ सबसे ज़्यादा है, किशोर हैं। निम्नलिखित में से कौन भारत सरकार की ओर से न्यूनतम समर्थन मूल्य निर्धारित करता है? तो राइट आंसर इसका क्या दिया गया है? ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, ये क्वेश्चन कई बार कराया भी गया आपको। निम्नलिखित में से किसे भारत में विद्युत क्षेत्र के आर्थिक रीढ़ की हड्डी कहा जाता है? तो ये किसको कहा जाता है? ये कहा जाता है पावर फाइनेंशियल कॉरपोरेशन को, ठीक है, पावर फाइनेंशियल कॉरपोरेशन को, पीएफसी। चलिए अगला क्वेश्चन है कि ब्राउन खाद खरपतवार नियंत्रण का हालिया दृष्टिकोण है जो कि अधिकतम प्रयोग किया जाता है, तो ये किया जाता है प्रत्यक्ष धान बीजारोपण में, ठीक है। चलो उसके बाद देखिए जब मुद्रा की पूर्ति बढ़ती है तो मुद्रा की मांग घटती है, तब वहाँ क्या होता है? तब वहाँ पर जो होता है ब्याज दरों में कमी आती है। उसके बाद देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा बिहार का अधिक जनसंख्या वाला जिला है? इनमें से पूछा गया, वैसे तो पटना है लेकिन इनमें से सीतामढ़ी का सबसे ज़्यादा जनसंख्या है। चलो उसके बाद देखिए भारत में सकल घरेलू उत्पाद की गणना के लिए कौन सा मंत्रालय जिम्मेदार है? तो यह केंद्रीय सांख्यिकी और कार्यक्रम निष्पादन मंत्रालय है, ठीक है। अंग्रेजी में इसको देख लीजिएगा यहाँ पर अच्छे तरीके से, the ministry of central statistical and programme implementation, ठीक है। चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और।